Sahitya Nidhi में आज सुनिए वरिष्ठ लेखिका मधु कांकरिया जी की लिखी हुई कहानी और अंत में ईशु। विश्वजीत ने मुझे लिखा था, मैडम, इस पत्र के साथ एक छोटा सा पैम्फलेट नुमा निमंत्रण कार्ड भी भेज रहा हूँ। जानता हूँ इसे देखकर आपको दुख होगा। मेरा बपतिस्मा। जी मैडम, आगामी रविवार 20 फरवरी को मैं अपना बपतिस्मा करवाने जा रहा हूँ। पवित्र जल में तीन डुबकी और मैं विश्वजीत चक्रवर्ती, एक साइंस ग्रेजुएट, खांटी वैष्णव परिवार का ब्राह्मण, अपने पूरे होश हवास के साथ ईसाई बन जाऊंगा। जानता हूँ आपकी भौहें चढ़ गई होंगी, मुंह खुला का खुला रह गया होगा, धीरे से आपने कहा होगा अविश्वसनीय, पर यही यथार्थ है। मैं ये ईसाई धर्म इसलिए नहीं स्वीकार कर रहा हूँ कि मैं एकाएक किसी बड़ी रोशनी में आ गया हूँ या यीशु के टेन कमांडेंट्स में मेरी आस्था एकाएक जाग उठी है या ज्ञान का कोई बोधिसत्व मेरे हाथ लग गया है। मैडम, ये सब मैं कृतज्ञतावश कर रहा हूँ उन लोगों के प्रति जिन्होंने तब मुझे सहारा दिया था जब मेरे जीवन के सूर्य को पूरी तरह ग्रहण लग चुका था। याद आ रहा है, कभी ड्रग के अंधेरे में डूबे मेरे वजूद को देखकर आपने मुझसे कहा था, जीने के लिए ड्रग के सहारे की आवश्यकता उन्हें पड़ती है जिन्हें जीवन से प्यार नहीं होता। अपने भीतर की लौ को किसी प्रकार जलाए रखो, देखोगे कि जीवन अपने आप में कितना सुंदर है, कि जीवन का गौरव अभी भी तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा है। मैडम, आपकी बातें सुंदर हैं, अति सुंदर, पर वे उन्हीं ज़िंदगियों पर लागू होती हैं जिनकी ज़मीन में फिर भी कुछ नमी, कुछ रंग बचा रहता है। पर जहाँ रेत ही रेत हो, ऐसे रीते रेतीले रंगहीन जीवन की मार खा खा कर या तो ख़त्म हो जाते हैं या कर दिए जाते हैं। ताज्जुब है, आप रेंगती घिसटती ज़िंदगियों पर लिखने का दावा करती हैं, मानव की त्रासदी, उसके संघर्ष, स्वप्न और मुक्ति की बात करती हैं, फिर भी आपको हैरत हुई लोहरदगा के उस आदिवासी परिवार से मिलकर जो एक क्रोसिन की टैबलेट के प्रतिदान में ईसाई बन गया था। जीवन की भयावहता और उसका चरम दारुण और क्या होता है मैडम? ऐसी ही काली परिस्थितियों में आंसू आते हैं धर्मांतरण के बीच। कभी गई हैं आप झुग्गी झोपड़ियों और बस्तियों के बीच, हावड़ा सियालदह के प्लेटफार्मों पर, फ्लाईओवर के नीचे बने स्लम के सीलन भरे अंधेरे तहखानों में? कभी चलिए मेरे साथ, मैं दिखाऊंगा आपको रिश्ती रेंगती अपाहिज जिंदगियाँ, बुढ़ापे को मात करती जवानियाँ, माँ के गर्भ से पैदा होता बुढ़ापा। इन्हीं जगहों पर ढेरों ढेर ऐसे बच्चे हैं जिनका बचपना झुलसा हुआ है, जो नशे के कुटैवों के और मस्तानों की वासनाओं के शिकार हैं। जिन हाथों में किताब होनी चाहिए उन हाथों में भारी भरकम झाड़ू हैं। मैंने देखा है मैडम, बड़ी बड़ी भट्टियों में झुलसते सुकोमल चेहरे, टाट के पर्दों के पीछे नशेबाजों को सामान सर्व करते नन्हे हाथ।
माल सर्व करते करते वे स्वयं भी उसका शिकार हो जाते हैं। ईंट गारा ढोती कोमल देह। ताज्जुब है मैडम, ये मंदिरों और नदियों का देश है या बाल श्रमिकों का? यदि जीवन मनुष्य की त्रासदी और उसकी नियति से जरा भी लगाव है आपको, तो आप उन जिंदगियों की कहानी लिखिए जिनकी कभी कोई कहानी नहीं बनती। पर इसके लिए आपको इस त्रस्त, पीड़ित और भटकती हुई मानवता के बीच कुछ दिन गुजारने होंगे। सिर्फ ईश्वर में लीन रहने या सिर्फ एक कमज़ोर और दुखी आत्मा की तरह धर्मांतरण पर दुख करने या चिंता करने से बात नहीं बनती। हमारा एक प्रोजेक्ट है, चिल्ड्रन एट रिस्क। उस प्रोजेक्ट के अंतर्गत हमने ऐसे ही 250 बीमार, अमानवीय श्रम के शिकार, नशा एवं कुटैव के शिकार 300 बच्चों को फुटपाथों एवं बस्तियों से उठाया है। धीरे धीरे अब ये बच्चे स्वस्थ हवा में सांस ले रहे हैं। इन्हें घर की आत्मीय उष्णता से परिचित कराने के लिए हमने इनके लिए मिड वे होम की भी व्यवस्था की है। इसके अतिरिक्त हार्ड कोर ड्रग एडिक्ट के लिए डिटॉक्सिफिकेशन सेंटर भी हैं। इसके साथ ही स्पिरिचुअल ट्रेनिंग कोर्स एवं वोकेशनल ट्रेनिंग कोर्स भी किए जा रहे हैं, जिससे मन की ताकत पाकर ये फिर नशे की ओर न मुड़ें। मेरा उद्धार इसी डिटॉक्सिफिकेशन सेंटर में हुआ था। मैडम, आप इस प्रोजेक्ट के साथ विशेषकर चिल्ड्रन एट रिस्क के साथ अवश्य जुड़ें, तब समझेंगी आप कि जीवन धर्म से कितना भारी पड़ता है। जिस दिन जीवन के तलहट पर खड़ी इन लुंज पुंज जिंदगियों को जीवन का गरल पीते अपनी आंखों से देख लेंगी, शर्तिया धर्म का सोमरस आपको बहका नहीं पाएगा। एक और अनुरोध, इसी पत्र के साथ एक लिफाफा अपने बड़े भाई के नाम भेज रहा हूँ, कृपया ये उन तक पहुँचा दें। दूसरी दोपहर लिफाफे के साथ मैं निकल पड़ी उसके बड़े भाई के यहाँ। रास्ता आगे बढ़ रहा था पर मैं पीछे जा रही थी। साथ में उंगली पकड़े पकड़े कुछ बीते सत्य मेरे सूने मन को ठकठकाते। बादलों से घिरी वो एक उदास शाम थी जब पहली दफ़ा मैं उसके घर के लिए निकली थी। अंधेरे से घिरी सकरी सी खटर पटर वाली गली के अंतिम नुक्कड़ पर था उसका मकान। खोजने में थोड़ा वक्त लगा। पाड़े के एक चाय वाले के यहाँ कई बेरोजगार युवा चाय की चुस्कियों के बीच करिश्मा कपूर की बिल्लौरी आंखें और उसके लेटेस्ट प्रेम प्रसंग पर विचार विमर्श कर रहे थे। उन्हीं में से किसी एक से मैंने पूछा, विश्वजीत को थाक थाके बोलते पारो? अर्थात विश्वजीत कहाँ रहता है, बोल सकते हो? कौन, बिसुदा? एक लड़के ने कहा, और तभी उसकी आवाज़ को काटती दूसरी तेज आवाज़ उभरी, सही पत्ता खोर।
बंगाल में हेरोइन या ब्राउन शुगर की एक डोज को एक पत्ता और उसके सेवन करने वाले को पत्ता खोर कहते हैं। और उसने भद्दी हंसी के साथ उंगली दिखा दी। पत्थाखोर शब्द खंजर की तरह सीने में गड़ा। तो अब यही पहचान रह गई है उसकी। दृश्य सत्य ही सत्य है, नेपथ्य के यथार्थ को जानने में किसी की दिलचस्पी नहीं। बहरहाल, पुराने जमाने की जमीर की साकल वाला एक मंजिला उसका मकान, भुतहा सा। कुंडी खड़खड़ाई तो सामने उसकी माँ, ठठरी सी देह, झुकी कमर, चेहरा जैसे झुर्रियों का जंजाल। उदासी और थकान भरी मोतिया बिंदी आंखें। मुझे देखते ही सिकुड़ गईं वे आंखें। विश्वजीत हैं, उन्हीं से मिलना है। चेहरे की खाल कांपी उनकी, खुले अधखुले होंठ कपकपाए, उंगली दिखा दी उन्होंने। इधर उधर नज़र घुमाई, सिर्फ खालीपन। एक असीम और कालातीत सन्नाटा पसरा हुआ था। जिंदगी की ऊब और अकेलेपन की ठिठुरन से जकड़ी वो आत्मा कुछ कदम मेरे साथ चली, फिर जाने क्या सोच बुदबुदाती हुई मुड़ गई। सामने ही एक कमरा उड़काया हुआ, हल्की सी दस्तक, एक बार, दो बार, तीन बार, कोई सुनवाई नहीं। आखिर गली हुई लकड़ी वाले उस दरवाजे की फांक से मुंडी अंदर घुसाई। उकड़ी पपड़ियों वाली सीलन भरी दीवारें चहुओरे। सब कुछ रहस्यमय सा, कहीं गलत कमरा तो नहीं दिखा दिया उस वृद्धा ने। वृद्धावस्था में मस्तिष्क यूं भी आउट ऑफ ऑर्डर हो जाता है। सोचती हुई फिर वापस मुड़ी, पर आसपास सब वीरान, ना कोई इंसान ना इंसानी आवाज़। थोड़ी हिम्मत बटोरी और आखिर में दो कदम अंदर घुसी कि एक ज़बरदस्त दृश्याघात। ठिठके ठहरे उस परिवेश में बहता हुआ समय जैसे कोने में आकर ठहर गया था। सारी खिड़कियां बंद, एक कोने में सिर पर चादर डाले सिर झुकाए वो बैठा था, अडोल, निस्पंद। बाएं हाथ में पन्नी, दाएं हाथ में रखी जलती मोमबत्ती। उस पन्नी को नीचे से हल्का हल्का ताप देती हुई। पन्नी पर रखा चूर्ण घी की तरह पिघला, फिर धुआं। उसी धुएं को स्ट्रॉ की सहायता से समाधिस्थ सा खींच रहा था वो, जैसे जीवन की सांसें खींच रहा हो। भय, उत्तेजना, रोमांच और विस्मय की मिली-जुली अनुभूति से मैं जैसे काठ हो गई थी। एक मिनट के लिए वापस लौटना चाही तो कदम उसके गुरुत्वाकर्षण जोन की ओर चुंबक की तरह खींचने लगे। मेरी सारी इंद्रियां अकस्मात जाग गई थीं, कनपटी तड़कने लगी। ये तो सुना था कि विशु ड्रग के अंधेरों में घिर गया है, पर इस प्रकार ली जाती है हेरोइन? घर में ही, माँ की उपस्थिति में ही? मैं तो सोचती थी कि हेरोइन को होम्योपैथ की पुड़िया की तरह फाँक लिया जाता होगा, पर इस प्रकार पन्नी, मोमबत्ती, चूर्ण और स्ट्रा का एक कॉम्बिनेशन, ये तामझाम, बाप रे।
वे क्षण जैसे शाश्वत क्षण बन गए थे। सब कुछ स्थिर था उन क्षणों में। हवा का दबाव, पृथ्वी का घूमना, परिंदों का उड़ना। मेरी उपस्थिति से बेखबर उन क्षणों में उसकी सारी चेतना उस धुएं पर केंद्रित थी। धीरे धीरे वो धुआं भी शेष हुआ। उसने सिर उठाया। एक तरफ से अधजली और कड़ी पड़ी उस पन्नी को उसने जमीन पर रखा। मोमबत्ती को यूं ही जलती हुई छोड़ नशे की तंद्रिल खुमारी में बहते हुए घुटनों पर सिर रख आंखें मूंद ली और खुद को हवाले कर दिया किसी अनाम हाई पावर सुख के हाथों। अरे अरे, ये क्या? मोमबत्ती से चादर में आग लग सकती है? मैं चीख पड़ी। चेतन अचेतन के संधि बिंदु पर खड़ा ढहता बहता वो थोड़ा चौंका। कौन? नशे की खुमारी थोड़ी झड़ी, अधमुदी आंखों के कपाट एक बारगी खुल गए। रक्ताभ आंखों में पहचान की झिलमिल उभरी। खुमारी की जगह वहां अब सकपकाहट और आत्मग्लानि के मिले जुले भाव थे। उसने हाथ जोड़े और हल्के से हंसा, एक उदास और दरकती हंसी। तो आपने भी आज मुझे देख ही लिया अपने वास्तविक स्वरूप में। अच्छा ही किया, जीवन का ये छुपा आख्यान भी खुला। नहीं विशु, मैंने अच्छा नहीं किया आज यहाँ आकर। ओफ, कितना यातनापूर्ण है एक सत्य से दूसरे सत्य पर आरोहण करना। मैंने उसे कहना चाहा पर मूक रही। क्षणांश के लिए मन मीलों पीछे दौड़ गया था। 1970-72 का वो फंता नक्सलवाद आंदोलन किसी जोशीले समुद्र की तरह ठाठे मारता हुंकारता विशु, हार्डकोर नक्सलवादी, पुलिस का प्राइज कैच, शिकारी कुत्तों की तरह जिसके पीछे पड़ गई थी पुलिस। पुलिस से बचते बचाते एक रात हमारे यहाँ ठहरा था वो। आंखों में झिलमिलाता एक स्वप्न आम आदमी की मुक्ति का, मन में दृढ़ संकल्प, हृदय में सिंह साहस। मैडम, इस उठते ज्वार को अब शायद ही कोई रोक पाएगा। सदियों से दबा पिसा कुचला सत्तू खाने वाला ये सर्वहारा वर्ग अब हुंकार भरने लगा है। इन्हें एक आदमी की गरिमा अब देनी ही होगी। आम आदमी की मुक्ति का हमारा ये क्रांति स्वप्न, मैडम, यही मेरा जीवन सत्य है। इसी के लिए अपने को बूंद बूंद निःशेष कर देना चाहता हूँ। बाद में सुना वो मीसा के अंतर्गत गिरफ्तार कर लिया गया था। जेल के भी भीतर बनी जेल में रखा गया था उसे, निपट अकेला और थर्ड डिग्री टॉर्चर। फिर भी पुलिस कुछ भी नहीं उगलवा पाई थी उससे। करीब पाँच साल रहा। उसके बाद 1977 में जब जनता पार्टी की सरकार ने सत्ता में आने के बाद सभी नक्सलवादियों को छोड़ दिया था, तभी छूट पाया था वो। ताज्जुब, कांटों के बीच खिला फूल सेज पर आते ही मुरझा गया था। अमानवीय पुलिस यातनाओं और प्राणों को सुखा डालने वाले सन्नाटे और दहशत भरी परिस्थितियों में भी जिसका मानसिक संतुलन नहीं गड़बड़ाया, जेल से बाहर आते ही गड़बड़ा गया था वो।
बदली हुई फिजा, हवा और बदला हुआ मौसम उसे तोड़ने लगे थे। एक स्वप्न की ताज़ा मृत्यु से भी ज़्यादा जानलेवा ये एहसास था कि वो फिजा, वो हवा ही बदल गई थी जहाँ स्वप्नों की ज़मीन बनती थी, जहाँ क्रांति के फूल फलते फूलते थे, जहाँ बसकर आंखें स्वप्न देखना सीखती थीं। आधे से अधिक जाबाज कामरेड मारे जा चुके थे। जो जीवित रह गए थे उनकी रीढ़ की हड्डी तोड़ी जा चुकी थी और जो आने वाली पीढ़ी थी उसका क्रांति के नाम से ही मोहभंग हो चुका था। वे फिर अपने सूखे अध्ययन की दुनिया में लौट चुके थे। पर विश्वजीत वो ऐसा नहीं कर सका। मानव मुक्ति के महान स्वप्नों की एवरेस्ट पर चढ़ जाने के बाद ये लूलों की सी वापसी। उसका संतुलन इस कदर गड़बड़ाया कि किसी प्रति सृष्टि को रचने का स्वप्न लिए वो चल गया। हेरोइन के अंधेरों के प्रति संसार में, एक नई फैंटेसी की दुनिया में, जहां वो था जो वो नहीं था, और इस नामुमकिन से लगते सत्य का एक सीमांत से दूसरे सीमांत पर लुढ़कते जीवन का ये चश्मदीद गवाह भी मुझे ही बनना पड़ा था। कहाँ खो गई मैडम? अब वो खड़ा हो गया था। दीवार पर ठुकी कील में उसने चद्दर टांग दी थी। कोने पर रखी स्टूल को खींचकर मुझे उस पर बैठने का आग्रह करने लगा था। तुम्हें नशेबाज के रूप में देखूंगी कभी सोचा भी नहीं था। बोलते बोलते कंठ अवरुद्ध हो गया था मेरा। एक संभावनापूर्ण जीवन का इस प्रकार असमय अवसान। वो हंसा, एक दरकती हंसी। उदासी का अक्स भी उभरा। मैडम, आप मेरे एडिक्शन पर दुखी हैं, पर मुझे तो इस दुनिया में सभी एडिक्ट लगते हैं। किसी को सत्ता का एडिक्शन है, किसी को धर्म का, तो किसी को श्रेष्ठता का। देखा नहीं आपने इंदिरा मैडम का सत्ता एडिक्शन? सह नहीं पाई विड्रॉल और लगा दिया इमरजेंसी। विड्रॉल ये क्या? मैडम, धीरे धीरे आप नशे की इस दुनिया की सारी शब्दावली समझ जाएंगी। विड्रॉल का मतलब है जब नशेबाज की डोज का समय हो जाए और उसे डोज नहीं मिले। ओफ, बड़ा भयंकर होता है हेरोइन का विड्रॉल। बदन ऐंठने लगता है, जोड़ जोड़ चटकने लगता है, जुबान लॉक हो जाती है। ओफ मैडम, एक बार भुगती थी मैंने भी विड्रॉल की यातना। अरे पेडलर धोखा दे गया, नकली माल थमा गया। जब नीचे से ताप दिया तो माल पिघला ही नहीं। धूप काठी का पाउडर था। मैडम, विड्रॉल में नशेबाज कुछ भी कर सकता है, चोरी, डकैती, खून तक। वो बच्चे के दूध का डिब्बा तक बेच सकता है, रोगी की दवाई बेच सकता है, बीवी का जेवर बेच सकता है। साक्षात श्रीदेवी भी सामने आ जाए तो कहेगा नो, पहले पत्ता।
कुछ पल खामोश, थोड़ा रुक कर फिर कहने लगा, लेकिन मैं कुछ दूसरी ही बात कर रहा था। हाँ, याद आया। हाँ तो मैडम, मैं कह रहा था कि सभ्यता और इतिहास की अधिकांश लड़ाइयों के पीछे यही नशा रहा है, संसार की नंबर वन ताकत बनने का नशा। मैडम, एक नशेबाज के नशे का तो फिर भी डिटॉक्सिफिकेशन अर्थात नशा मुक्ति के लिए शारीरिक स्तर पर दी जाने वाली चिकित्सा करवाया जा सकता है, पर सत्ता, धर्म और श्रेष्ठता दंभ का उसका तो कोई डिटॉक्सिफिकेशन भी नहीं। उससे उलझना फिजूल था। इस कारण संवाद की आरोही उठान को व्यक्तिगत ढलान पर लाती हुई मैं फिर बोल पड़ी, तो तुम फिर क्यों नहीं करवा लेते अपना डिटॉक्सिफिकेशन? मुझे बताओ क्या करना होगा, मैं करवाऊंगी तुम्हारा ट्रीटमेंट। अनजाने ही मैंने उसकी दुखती रग पर उंगली धर दी थी। वो चुप हो गया था। मैंने फिर झंझोड़ा उसे, बताओ किस नर्सिंग होम में होता है डिटॉक्सिफिकेशन? वो जैसे अपने भीतर से बाहर आया, वेदना का समुद्र उसकी आंखों में लहराया, आर्द्र आंखों से मुझे देखते हुए बुदबुदाया, नहीं मैडम, मुझे ठीक नहीं होना। पानी भरे बादलों सी भारी भारी आवाज़, जैसे साक्षात वेदना। क्या क्या कह रहे हो तुम? क्यों ठीक नहीं होना चाहते तुम? मैडम, यदि मैं ठीक हो गया तो ये व्यर्थ सा लगता खाली जीवन मुझसे जिया नहीं जाएगा। वे स्वप्न, वे संकल्प, दुनिया को फिर से बनाने के वे महान विचार। मैडम, मान लीजिए कि मैं ठीक हो भी गया तो क्या वो समय, वो महान समय मुझे मिल जाएगा जब देश का सर्वश्रेष्ठ युवा वर्ग सत्य और न्याय के लिए आम आदमी की गरिमा की खातिर पुलिस की गोलियों के सामने सीना तान कर खड़ा हो गया था। मैडम, आज़ाद भारत में भगत सिंह के बाद वो पहली पीढ़ी थी जिसने अंधेरों की दुनिया को रोशन करने के लिए कफन सिर से बांधे थे। मैडम, उन्नीस सौ उनहत्तर सत्तर का वो महान इंकलाबी समय जब भारत ही नहीं, यूरोप, अमेरिका और फ्रांस के छात्र एवं युवा वर्ग ने भी अन्याय, राज्य व्यवस्था एवं तानाशाही राजतंत्र के विरुद्ध आवाज़ उठाई थी। मैडम, आज तो लगता है कि युवा वर्ग विद्रोह की आवाज़ ही भूल गया है। विद्रोह की कोई सुगबुगाहट तक नहीं। उसके स्वप्न, जीने के अर्थ, आयाम सब कुछ सिकुड़ गए हैं। ओह, वो वातावरण, वो महान और पवित्र समय, वो युवा वर्ग, सब शेष हो गया मैडम, कुछ नहीं बचा, कुछ भी नहीं। सब उम्मीदें, आशाएं बांझ हो गई हैं। उसकी आंखों में धुआं था, धुआं ही धुआं। घुटनों के बीच मुंह छुपा लिया था उसने। धीरे धीरे सुबक रहा था वो। उसकी देह कांप रही थी। उस उदास शाम संसार के सबसे बड़े दुख को जन्म लेते देखा मैंने और अपने मरे हुए मन के साथ लौट आई।
उसके साढ़े तीन महीने बाद ही फिर हुई दूसरी मुलाकात। घर से फील्ड वर्क के लिए निकल रही थी कि तभी फ़ोन की घंटी बजी। एकदम गिरती लड़खड़ाती डरी सी आवाज़, मैडम विड्रॉल में हूँ, थोड़े पैसे चाहिए, पत्ता खरीदना है। मैडम प्लीज़, यदि पत्ता नहीं लिया तो विड्रॉल में ही मर जाऊँगा। फ़ोन ने नैतिक अंतर्द्वंद और दुविधा में डाल दिया। क्या करूँ, दूँ ना दूँ, यदि सचमुच ही मर गया तो? सोच रही थी कि वो फिर गिड़गिड़ाया, मैडम कुछ बोलिए, मेरी कुछ किताबें हैं, उन्हें ले लीजिए, आप किताबें संग्रह करती हैं। लगा जैसे उसकी आत्मा का सत्व पूरी तरह निचुड़ गया है। लगा जैसे वो नहीं, मेरी इमारत ही ढह रही है। आंख में जैसे गोला अटक गया था। किसी प्रकार थूक निकलते हुए कहा, ठीक है मैं आ रही हूँ, हाँ अभी तुरंत। बस पकड़कर सीधी उसके यहाँ पहुंची तो फिर अवाक। अली बाबा की गुफा के खुले दरवाजों की तरह उस घर के सारे कपाट खुले थे, बाहर की सांकल से लेकर निजी कमरे के कपाट तक। डर और आशंका के साथ लगभग उड़ती हुई उसके कमरे तक पहुंची तो मन पर कफन ही पड़ गया था। कमरे के कोने में किसी डरे हुए जानवर की तरह भयभीत कछुए की तरह अपने सारे अंगों को अपने भीतर समेटे हुए बैठा था। चेहरे पर जंगली घास की तरह बढ़ी दाढ़ी, मुझे देखते उसकी बुझी आंखें चिंगारी सी दहकी। दूसरे क्षण वो चिंगारी बुझ गई और आंखों के कोटर में अजीब सी दीनता और याचना भर गई। मैडम बीस रुपए दे दीजिए, बस बीस रुपए, आपको लौटा दूंगा। उसके दांत किटकिटाने लगे थे। मुंह से आती दुर्गंध से माथा भन्ना रहा था मेरा। हठात मुंह से निकल गया, तुमने अभी तक ब्रश नहीं किया? पर बोलने के साथ ही मैं सहम गई थी। वो ताड़नीय नहीं दयनीय था। उसका चेहरा काला पड़ गया था। कीचड़ और नींद भरी आंखें और झुक गई थीं। भय, आत्मग्लानि और अपमान की लहरों ने जैसे उसे हीनता के सबसे आखिरी पायदान पर ला पटका था। गर्दन की जकड़न को दूर करने के लिए उसने दाएं बाएं गर्दन घुमाई, उंगलियां चटकाईं, अपने सूखे पपड़ाए होठों पर जीभ फिराई, फिर थोड़ी दूरी बनाकर कहने लगा वो, मैडम बिना पत्ता लिए शरीर कपकपाने लगा, पानी हाथ में लिया तो करंट मारने लगा। ओह, विड्रावल की ये कोल्ड टर्की। और वो मुंह ढांप कर सुबकने लगा। मैंने जल्दी से दस दस के तीन नोट उसको पकड़ाए। कई दिन की बढ़ी हुई उसकी दाढ़ी में फिर कुछ आंसू टपके। उसकी एक आंख हंसी, दूसरी रो पड़ी। कपकपाते होठों से दो शब्द पेड़ की सूखी पत्तियों से झरे, थैंक यू. खुली खिड़की से मैंने बाहर की ओर ताका। पहाड़ी प्रदेश की तरह सांझ के पहले ही सांझ घिर आई थी। बाहर जैसा ही एक सर्वग्रासी अंधेरा अपने भीतर लिए मैं लौट आई थी। घर लौटकर मैंने उसे दो पंक्ति का एक पत्र लिखा था। अपने को डिनाई करने के बजाय काश तुमने अपने ईश्वरत्व को पहचाना होता तो जीवन के संस्पर्श से इस प्रकार वंचित नहीं रहते।
और अब उस दास्तान का ये तीसरा हैरत अंगेज पृष्ठ। बैठे बैठे जाने कैसी अस्पष्ट एवं उदास अनुभूतियाँ मन के कोने कोने को अवसाद से भरने लगीं कि मैं फिर फड़फड़ा उठी। क्या खुले शब्दों में ही लिख दिया है धर्मांतरण? पर नहीं, उस पर लिखा था रिसरेक्शन वर्शिप सर्विस, 20 फरवरी, रविवार सुबह आठ बजे। दौड़ती बस और धूम मचाते विचारों के झटके, एक मार्क्सवादी लेनिनवादी का इस प्रकार रूपांतरण मन मानने को तैयार नहीं। ये सचमुच कृतज्ञता ज्ञापन है या? और यदि कृतज्ञता है भी तो क्या इस तरह अपनी पहचान, अपनी जड़ को ही बदल देना? जीवन के जाने कितने अनुत्तरित प्रश्नों में से शायद इस प्रश्न को भी अनुत्तरित ही रहना था। सुबह की नर्म धूप, चहल पहल और चटक रंगों में नहाया छोटा सा खूबसूरत लॉन, ताजी कटी घास, वृत्ताकार में सजाए रंग बिरंगे मौसमी फूलों के छोटे छोटे गमले एक आंतरिक घेरा बनाए हुए। घेरे के बाहर पचास साठ आमंत्रित अतिथि, घेरे के भीतर एक कतार में कुर्सी पर बैठे विश्वजीत और उसके साथ साथी धर्मांतरण के लिए प्रस्तुत। हवा में लहराता banner, Emmanuel Ministries, Calcutta, Samaritans. दूर खड़ी चार पांच एम्बुलेंस नुमा सफ़ेद गाड़ियाँ जिनकी बॉडी पर लाल अक्षरों में लिखा हुआ था, यूरोपियन कम्युनिटी। इधर उधर नज़र घुमाई, चार पांच अंग्रेज महिलाएं। वे इसी आयोजन के लिए पिछली रात मैनचेस्टर से यहाँ आई थीं, अपने वंश को आगे बढ़ा ले जाने की सफलता में गदगदायमान। मनी मन मैंने दाद दी उनकी निगहबानी की। वे भारतीय से बढ़कर भारतीय दिख रही थीं। सिल्क की साड़ी, रंगीन चूड़ियाँ, बिंदी, कानों में बुंदे, परंपरा और संस्कृति को प्रवाहमान रखते हुए धर्मांतरण। आयोजन की शुरुआत में इलेक्ट्रिक गिटार पर एक प्रार्थना गाई गई थी। हवा की लहरियों पर तिरते हुए शब्द मुझ तक पहुँचे, To God be the glory great things he has done. इसके बाद यीशु की शरण में जाने वाले सभी रिकवरिंग एडिक्ट अर्थात सुधरे हुए नशेबाजों ने एक एक कर अपना संक्षिप्त आत्मकथ्य पढ़ा। सबसे पहले आया राकेश वर्मा, जिसे मैंने ध्यान से सुना था और जिसके शब्दों ने मेरी चेतना को झकझोर डाला था। उसने कहना शुरू किया, ड्रग ने मेरे जीवन को अंधेरों और पाप से भर डाला था। चोरी से लेकर हत्या तक सारे कुकर्म कर चुका था। मुझसे दुखी होकर पत्नी ने अपना अबॉर्शन करवा डाला कि इस जाहिल व्यक्ति का गर्भ धारण नहीं करूंगी। मैं आध्यात्मिक रूप से मर चुका था। शैतान मेरी आत्मा में बैठ चुका था। एक बार विड्रॉल की छटपटाहट में मैंने अपनी माँ के सोने की चार चूड़ियाँ तक बेच डाली थी। उसके बाद मेरे घर के दरवाजे मेरे लिए बंद हो चुके थे। अपनी हालत से परेशान, अपनी मृत आत्मा और ज़र्रा ज़र्रा बिखरे शरीर के साथ एक शाम मैं चर्च के बाहर बैठा था कि हठात मैंने सुना, कोई पादरी बाइबल का संदेश सुना रहा था। I give my blood for your sins, I forgive all your sins. मैं तुम्हारे सभी पापों को क्षमा करता हूँ। पहली बार मुझे उन चमत्कृत क्षणों में ईश्वर बोध हुआ। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। तो मुझे माफ़ी मिल सकती है? मेरा भी भविष्य हो सकता है। बस एक बार कोई मेरे पापों को क्षमा कर दे, मेरा विश्वास कर ले, बस उस दिन से ही। और उसके आगे वो भावातिरेक में बोल नहीं पाया, हाथ जोड़ अपनी जगह बैठ गया था। दूसरा उम्मीदवार विश्वजीत था। अति संक्षिप्त स्वीकृति उसकी कुछ इस प्रकार: जो संस्कृति गिरे हुए को उठाती है, उन्हें क्षमा करना जानती है, वो चाहे जिस किसी भी कारण ऐसा करे, मैं उस संस्कृति का सम्मान करता हूँ। उसके बाद एक एक करके सभी युवकों ने अपने आत्मकथ्य पढ़े। अंत में फिर यीशु स्तुति, बाइबल पाठ, संस्था के संस्थापक उदयन पारामणि का संक्षिप्त भाषण। नफरत, घृणा, हिंसा, सांप्रदायिकता एवं ऊंच नीच की भावना से जर्जर इस मानवता का अंतिम शरण स्थल है प्रेम, यीशु और सेवा। उत्सव की प्रारंभिक झिलमिल के बाद शुरू हुआ असली आयोजन। यीशु की अदृश्य डोर से बंधकर पूरा कारवां उत्साह और उल्लास के साथ मैदान के पिछवाड़े की ओर बढ़ा। वहाँ पाँच बाई चार फीट का पवित्र जल से भरा एक सीमेंट का कुंड था, जिसमें कुछ सार्वजनिक स्वीकृतियों के साथ सभी दीक्षार्थियों को तीन बार डुबकी लगाकर यीशु की शरण में जाना था। जैसे ही विश्वजीत की बारी आई, गिटार पर बंगाली धुन बजने लगी। उदयन पारामणि के साथ विष्णु भी अब कमर तक भरे पानी के उस हौज में था। भाव विह्वल हो पारामणि ने कंधे से पकड़ा उसे और अपने ही साथ तीन डुबकियां लगवाईं। कैमरे के फ्लैश चमके। पहले के सब विश्वास, संस्कार, मान्यताएं, पहचान सब उतारी हुई केचुल की तरह बह गए उस जल में। नए विश्वास, नई मान्यताओं एवं नई आस्थाओं के साथ अपने नए अवतार में अब वो उदयन पारामणि के औपचारिक सवालों का जवाब दे रहा था। Do you accept Christianity of your own? अर्थात क्या तुम अपनी इच्छा से ईसाइयत स्वीकार करते हो? Yes. Do you accept Christianity as your saviour? अर्थात क्या तुम ईसाइयत को अपने रक्षक के रूप में स्वीकार करते हो? यस। आमीन। आनंद और सार्थकता की एक नदी उदयन पारामणि की नस नस में दौड़ रही थी। भावातिरेक में वे कपकपाए और अंडे से ताज़ा फूटे चूजे की तरह बड़ी कोमलता से ताज़ा ताज़ा धर्म भाई बने विश्वजीत को गले से लगाया। विश्वजीत अब उस हौज से बाहर था।
इन्हें क्रॉस क्यों नहीं पहनाया गया? पास खड़ी एक महिला से मैंने पूछा। हम लोग प्रोटेस्टेंट हैं, हम क्रॉस नहीं पहनते, मुस्कुराता हुआ जवाब आया। अच्छा, पर इनका नाम भी नहीं बदला गया। मैं तो सोच रही थी कि अब इन्हें भी पॉल, मैथ्यू या जोसेफ जैसे नाम दिए जाएंगे। जी, इधर के वर्षों में कानूनी लफड़ाबाजी के चलते बैप्टिज्म को काफ़ी सिंप्लीफाई कर दिया गया है, इसलिए अब नाम नहीं बदले जाते। और वो उठकर विश्वजीत को बधाई देने चली गई थी। मुझे देख लिया था उसने। छोटे से गमछे से भीगे हुए बालों को पोंछते हुए वो स्वयं ही मेरे पास आया। मैं असमंजस में, क्या मैं भी बधाई दूं उसे? आसपास नजरें घुमाई। सभी आमंत्रित अतिथिगण खाने की मेज पर जा रहे थे। चलिए उधर, जेब से कंघी निकालते हुए कहा उसने। मैंने मुस्कुराने की कोशिश की कि आंखें डबडबा गईं। एक बात पूछूं? जानता हूँ आपके कटघरे में हूँ, पूछिए। अपनी पैनी पनीली आंखें मुझ पर टिका दी थी उसने। याद है तुम धर्म को अफीम कहते थे, क्या वो नाटक था या आज तुमने जो किया वो नाटक था? ऊपर से मानवतावाद का मुखौटा, पर अपने भीतर अंडरग्राउंड अंधेरे में तुम भी वही निकले। गुरिल्ला वार की बजाय अब मैं सीधे हमले पर उतर आई थी। लहरों की तरह वो तड़पा। मन के बंद तहखाने में जाने कितनी स्मृतियां फड़फड़ाईं। अतीत की राख में दबे जाने किस अधबुझे अंगारे पर जाने कैसे पांव पड़ गया कि उसकी आंखें छलछला गईं। भीतर उठती आंधी के वेग को थामने के प्रयास में कुछ क्षणों मूक रहा वो, फिर फूट पड़ा। मैडम, कभी महसूसा है आपने मरे हुए सपनों के साथ जीने की कसक को? कभी सुना है आपने उन जिंदगियों के निःशब्द क्रंदन को? अपना अंश अंश दे चुकने के बाद भी जिनके खाते में नफरत, हिकारत और अविश्वास के सिवाय कुछ हाथ नहीं आता। जानती हैं मैडम, थाने में इंटरोगेशन के दौरान मुझे एसपी ने लेनिन की मूर्ति पे थूकने को कहा था। मैं ऐसा नहीं कर पाया। इससे क्रोधित होकर उसने आक्रोश में सिगरेट के जलते टोटों से मेरा चेहरा दाग दिया था। देखिए, ये रहे इसके निशान। मुझको लिटा कर मेरे शरीर पर रोलर चलवा दिया था, पर उस तस्वीर पर मैं थूक नहीं सका, क्योंकि वो मेरी आस्था मेरी आत्मा से चिपकी थी। पानी में तीन बार डुबकी लगाकर किसी कवच कुंडली की तरह मैं उसे उतार कर किसी को नहीं दे सकता। बोलते बोलते फिर उसने ताका मेरी ओर। मैंने देखा उन आंखों का रंग बदल गया था। जमी बर्फ सी उदासी और सफ़ेदी थी उन आंखों में। एक दीर्घ निश्वास ली उसने और फिर धीरे धीरे अपने में ही बहने लगा था वो। मैडम, दिन भर की उड़ान के बाद परिंदे को भी अपना बसेरा मिल जाता है। बैल भी दिन भर की जुताई के बाद अपने बाड़े में लौट आते हैं, पर मैंने कभी जाना ही नहीं क्या होता है मंजिल की तरफ लौटना।
कॉलेज के दिनों में अपने साथियों के साथ एक महान स्वप्न देखता था, आम आदमी को गरिमा देने का, सदियों से होते आए शोषण से उन्हें मुक्ति दिलाने का, और उसके लिए मैंने क्रांति का मार्ग अपनाया। क्रांति ने मुझसे जीवन मांगा, मैंने जीवन यौवन की पुकार सब कुछ उसे दे दिया, पर मेरा वो महान स्वप्न कुचल डाला गया। मेरे सारे कॉमरेड्स मार डाले गए। अपने साथियों और उस स्वप्न की मृत्यु को मैं सह नहीं सका। मैं उन दिनों सिर्फ मौत चाहता था, मौत। पर मौत ने मेरा साथ नहीं दिया। साथ दिया हेरोइन ने। ये नशा मुझे कुछ समय के लिए यथार्थ से दूर किसी स्वप्न की छाया में, किसी फैंटेसी की दुनिया में ले जाता, जहाँ मैं या मेरे कॉमरेड्स थे और मेरे स्वप्न थे। वहाँ वो सब था जो मैं चाहता था, पर धीरे धीरे वो फैंटेसी की दुनिया भी शेष हुई और नशे का विकराल अजगर मेरे वजूद को ही डसने लगा। आपने तो खुद मुझे देखा था मैडम कि मैं किस प्रकार नशे के अंधेरों से घिर गया था। इन लोगों ने ड्रग की अंधेरी सुरंग से मुझे बाहर खींचा। अंधेरे तहखानों में बटा मेरा मन पहली बार थिर हुआ। मुझे लगा एक खोया हुआ सत्य मुझे वापस मिल रहा है। मुझे लगा इस दुनिया को मैं फिर से तो नहीं बना सकता, पर शायद इनकी सहायता से मैं इस दुनिया के जहर को थोड़ा कम कर सकूँ। इस विश्वास और उपकार के प्रतिदान में मैंने फिर उन्हें अपना जीवन और शेष बची ऊर्जा देनी चाहिए। पर इन्हें मेरे जीवन और ऊर्जा को नहीं, मेरे धर्म की आवश्यकता थी। मैंने उन्हें अपना धर्म दे दिया। आखिर उपकार का ऋण तो मुझे चुकाना ही था। वो चुप हो गया था, जैसे बोलते बोलते थक गया हो। बस आखिरी सवाल, तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? उसने अपनी निगाहें मुझ पर टिका दी। उन आंखों में इस बार जल के साथ ज्वाला भी थी। इसलिए मैडम कि आप जैसे लोग अपनी संस्कृति और धर्मांतरण को लेकर बहुत चिंतित रहते हैं। मिथक कथाओं, स्वप्न बिंबों और देवी देवताओं की ये उच्च संस्कृति, बहुत गर्व है आपको इस पर। काश आप त्रिशूल बांटने के बजाय लोगों के दुख बांट पाती। काश आप ये समझ पाती कि जो संस्कृति गिरे हुए को उठा नहीं सकती, उन्हें क्षमा नहीं कर सकती, पीड़ितों के खून, थूक एवं मवाद से अपना आंचल गंदा नहीं कर सकती, वो धीरे धीरे खोखली होती जाती है और एक समय आता है जब समय की रेत पर उसके पद चिन्ह मिट जाते हैं। उसकी आंखों की ज्वाला बढ़ने लगी थी। मैं चुप्पी मार गई थी। वो सबसे अलग थलग पूरे वातावरण से असंप्रक्त खड़ा था एक ओर। एक घनीभूत उदासी मंडरा रही थी उसके चेहरे पर। अभी आप सुन रहे थे मधु काँकरिया जी की लिखी हुई कहानी और अंत में ईशु।